दोस्तों, ranbir kapoor की स्टारर मूवी एनिमल 1 दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। फिल्म ने पहले ही दिन तिरसठ करोड़ रुपए से अधिक का बिजनेस कर लिया था। पहले दिन से ही लेकर आज तक animal movie box office पर छाई हुई है। महज 14 दिनों में एनिमल ने चार सौ छिहत्तर करोड़ चौरासी लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया है। वर्ल्ड वाइड ये फिल्म 14 दिनों में सात सौ बहत्तर करोड़ तैंतीस लाख रुपए कमा चुकी है। जल्द ही ये मूवी दुनिया भर में 1000 करोड़ रुपए और भारत में 500 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर लेगी। इस एक्शन थ्रिलर फिल्म ने पहले दिन तिरसठ करोड़ अस्सी लाख रुपए का बिजनेस किया था। फिल्म के दूसरे दिन का कलेक्शन छियासठ करोड़ सत्ताईस लाख रुपए रहा। तीसरे दिन इस फिल्म ने सात दशमलव तिरासी प्रतिशत की बढ़त के साथ इकहत्तर करोड़ छियालीस लाख रुपए का बिजनेस किया। चौथे दिन फिल्म का कलेक्शन तैंतालीस करोड़ छियानवे लाख रुपए रहा। पांचवें दिन फिल्म ने सैंतीस करोड़ सैंतालीस लाख का बिजनेस किया। इसके बाद फिल्म ने छठे दिन तीस करोड़ चालीस लाख रुपए, सातवें दिन चौबीस करोड़ तेईस लाख रुपए और शुरुआती आंकड़ों के मुताबिक फिल्म ने आठवें दिन तेईस करोड़ पचास लाख रुपए का बिजनेस किया। नौवें दिन फिल्म ने चौंतीस करोड़ चौहत्तर लाख रुपए, दसवें दिन छत्तीस करोड़ रुपए और ग्यारहवें दिन फिल्म ने भारत में तेरह करोड़ का बिजनेस किया। बारहवें दिन फिल्म ने बारह करोड़ बहत्तर लाख रुपए का बिजनेस किया। तेरहवें दिन दस करोड़ पच्चीस लाख रुपए और चौदहवें दिन के शुरुआती आंकड़ों के मुताबिक animal movie ने आठ करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए का बिजनेस किया है। इस फिल्म ने जवान और बाहुबली 2 मूवी का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। ranbir kapoor स्टारर इस फिल्म का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है, जो कबीर सिंह और अर्जुन रेड्डी के डायरेक्शन के लिए जाने जाते हैं। इस फिल्म में ranbir kapoor के अलावा rashmika mandanna, bobby deol, Anil Kapoor, तृप्ति डिमरी, प्रेम चोपड़ा आदि अहम भूमिका में नजर आए हैं। फिल्म में ranbir kapoor और bobby deol की एक्टिंग की खूब तारीफ हो रही है। दोनों के एक्शन सीन्स काफी पसंद किए जा रहे हैं। रणबीर के दमदार लुक और bobby deol के बिना कुछ कहे एक्टिंग ने लोगों को दीवाना बना दिया। दोस्तों, वैसे आपको ये फिल्म कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ।